और खबर कोरोना वैक्सीन से जुड़ी हुई। ब्रिटेन में किए गए एक अध्ययन से पता चला है कि मिक्स एंड मैच तरीके से वैक्सीन लगाने पर कोरोना वायरस से ज्यादा सुरक्षा मिलती है। इस तरीके में पहली और दूसरी डोज अलग-अलग ब्रांड की वैक्सीन की लगाई जाती है। ऑक्सफ़ोर्ड यूनिवर्सिटी की एक टीम द्वारा किए गए ट्रायल में ये जांच की गई कि कौन सी दो डोज ज्यादा सुरक्षा देती है, दोनों फ़ाइज़र वैक्सीन की, दोनों एस्ट्राज़ेनेका की, या फिर एक फ़ाइज़र और दूसरी एस्ट्राज़ेनेका की। सुरक्षा तो सभी तरीकों से मिली, मगर स्टडी में इस बात की पुष्टि हुई कि किसी भी क्रम में कोविड की दो अलग-अलग वैक्सीन लगाने से वायरस को लेकर ज्यादा एंटीबॉडीज बनी। इस स्टडी के दौरान पहली और दूसरी डोज में चार हफ्तों का अंतर रखा गया था। और विशेषज्ञों का कहना है कि इससे उन देशों में वैक्सीन लगाने में सुविधा होगी जहां पर टीकाकरण अभियान चलाने में मुश्किलें होती हैं।
I think these mix and match type studies are really important when it comes to thinking about how these vaccines are going to be used globally.
मेरे ख्याल से मिक्स एंड मैच को लेकर हुई तमाम स्टडीज़ तब काफ़ी अहम हो जाती हैं जब ये देखा जाए कि इन वैक्सीन्स को दुनिया भर में कैसे इस्तेमाल किया जाना है।
Uh, and other studies are looking at uh, which vaccines including the Chinese vaccines and the, the vaccines, because these are vaccines that might be used in low and middle income countries where the vaccine supply may not be as plentiful.
चीन की वैक्सीन और रूस की स्पुतनिक वी जैसी और भी वैक्सीन्स का अध्ययन किया जा रहा है क्योंकि इन्हें निम्न और मध्यम आय वाले देशों में इस्तेमाल किया जा सकता है। वहाँ पर मजबूरन मिक्स एंड मैच तरीका अपनाना पड़ सकता है।
And so you, you're almost uh, forced to or by necessity using mix and match schedules.
तो ये देखा जा रहा है कि इन वैक्सीन्स को लगाने से क्या असर होता है, कौन सा कॉम्बिनेशन सही काम करता है, कौन सा नहीं।
And so the more of these studies that look at the interactions and which vaccines work, combinations work well, which ones you might not want to use, I think it's really important of, of research so that we get a better idea of how to use them.
इस विषय पर शोध इसलिए ज़रूरी है ताकि हमें पता चल सके कि इन्हें कैसे इस्तेमाल करना है।
वहीं आज भारत में मॉडर्ना वैक्सीन के सीमित इस्तेमाल की इजाजत मिल गई। इसे मिलाकर अब भारत में चार वैक्सीन हो गई हैं, कोवैक्सीन, कोविशील्ड, स्पुतनिक वी और मॉडर्ना। वहीं वर्ल्ड कोरोना अपडेट की बात करें तो डेल्टा वेरिएंट रूस में भी तबाही मचा रहा है। वहां एक ही दिन में छह सौ बावन लोगों की जान गई है। महामारी की शुरुआत से अब तक एक दिन में इतनी मौतें वहां नहीं हुई थीं। वहीं हांगकांग ने एहतियातन ब्रिटेन से आने वाली फ्लाइट्स पर रोक लगा दी है। टीकाकरण की उच्च दर के बावजूद ब्रिटेन में डेल्टा वेरिएंट के मामले बढ़ रहे हैं। ये प्रतिबंध एक जुलाई से लागू हो जाएगा। और ऑस्ट्रेलिया में भी कोरोना वायरस संक्रमण के मामले बढ़ रहे हैं। वहां क्वींसलैंड राज्य में कई कोरोना प्रतिबंध फिर से लागू कर दिए गए हैं। वहां कम्युनिटी ट्रांसमिशन के कुछ मामले सामने आने के बाद ये फैसला लिया गया है। क्वींसलैंड के ब्रिस्बेन समेत कई बड़े शहरों में लोगों को घरों से बाहर निकलने पर मास्क पहनना जरूरी होगा। साथ ही कई लोगों की एक जगह जमा होने पर भी रोक लगी है। पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में भी लॉकडाउन लगा दिया गया है। तो कोरोना के नए नए वेरिएंट अलग-अलग देशों के लिए मुश्किलें पैदा कर रहे हैं।